आज हम बात करेंगे नैंसी त्यागी की, जो इन दिनों बहुत चर्चा में चल रही हैं। नैंसी त्यागी जिसने यूपी के गांव से कांस तक का सफर तय किया, लेकिन ये सब उन्होंने कैसे किया, चलिए उनके जीवन पर एक नजर डालते हैं। कांस फिल्म फेस्टिवल में सबकी नजरें नैंसी त्यागी पर ठहरी हुई थी जब उन्होंने लाइट पिंक रफल गाउन में रेड कारपेट पर एंट्री ली। कंटेंट क्रिएटर और फैशन इन्फ्लुएंसर नैंसी त्यागी शायद अब तक की पहली ऐसी हस्ती है जिन्होंने खुद की डिजाइन की हुई और सिली हुई ड्रेस रेड कारपेट पर पहनी थी। 23 साल की नैंसी उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गांव से ताल्लुक रखती हैं और कांस के रेड कारपेट तक का उनका सफर आसान नहीं था। नैंसी त्यागी ने रेड कारपेट पर एक गुलाबी रफल्ड गाउन पहनकर एंट्री की थी। नैंसी त्यागी ने जिस गुलाबी रफल्ड गाउन को पहनकर रेड कारपेट पर एंट्री की थी, उस खास आउटफिट को किसी फैशन डिजाइनर ने नहीं बल्कि खुद नैंसी त्यागी ने बनाया था। इस गाउन को बनाने में एक महीने का समय लगा था और नैंसी जब इसे पहनकर रेड कारपेट पर पहुंची तो सबकी नजरें उन्हीं पर टिक गई थी। इंस्टाग्राम पर अपने पोस्ट पर उन्होंने शेयर किया था कि इस गाउन को बनाने में 1000 मीटर कपड़ा लगा है और इसका वजन 20 किलो से भी ज्यादा है। नैंसी से रेड कारपेट पर जब पूछा गया कि उन्हें कैसा लग रहा है तो उन्होंने बहुत ही ईमानदारी के साथ हिंदी में जवाब दिया कि उन्होंने कभी इतना बड़ा सपना नहीं देखा था जहां आज वो खड़ी हैं। नैंसी की इस सच्चाई और मासूमियत ने सिर्फ आम लोगों को नहीं बल्कि एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से जुड़े कई बड़े लोगों को भी बहुत प्रभावित किया। उत्तर प्रदेश के बागपत जिले के बरनावा में जन्मी नैंसी त्यागी इंस्टाग्राम के जरिए मशहूर हुई फैशन इन्फ्लुएंसर है। ये पॉपुलर सेलेब्स के आउटफिट को स्केच से सिलती हैं और इस पूरी प्रोसेस के वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर करती हैं। गांव के एक निम्न मध्यम स्तरीय परिवार से आने वाली नैंसी ने इस मुकाम के लिए बहुत मेहनत की है। वो उनकी खुद की स्टाइलिश और डिजाइनर हैं। बिना किसी फैशन डिजाइन बैकग्राउंड के उन्होंने खुद से ही सब कुछ सीखा है। वो अपने सभी आउटफिट कपड़े खरीद कर खुद ही सिलती हैं। उनके पास उनकी मम्मी की एक पुरानी मशीन है जिस पर वो अपना सारा काम करती हैं। यूपीएससी की तैयारी के लिए गांव से दिल्ली आई नैंसी ने पैसों की तंगी के चलते कुछ ऐसा करने का सोचा जिसमें उन्हें सफलता की ज्यादा संभावना दिखी। वो इंस्टाग्राम पर अपने वीडियोज पोस्ट करने लगी। हालांकि सोशल मीडिया पर फेमस होना आसान नहीं था, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। नैंसी ने 100 days of outfit from scratch नामक सीरीज शुरू की, जिसमें उन्होंने दीपिका पादुकोण और आलिया भट्ट जैसे मशहूर हस्तियों द्वारा पहने गए डिजाइनर कपड़ों को रिक्रिएट किया और उनकी इस काम को लोगों ने बहुत सराहा और अपने इसी हुनर के जरिए वो कांस में अपनी खुद की बनाई हुई ड्रेस पहनकर लोगों की नजरों में छा गई। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर comment करना मत भूलिएगा और आगे भी हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.